तो दोस्तों इस वीडियम में आज बात करने जा रहा हूं एक और नई रिक्रिमेंट के बारे में जो कि बाजुस की तरफ से निकाली गई है अब वैसे तो आपने देखा होगा जो बाजुस में वेकेंसी निकाली जाती है वो जाया तरह सेल्स की बहुत ज्यादा निकलती है बीडिये की तो यह एक ऐसी प्रोफाइल है जिसमें न तो आपको कोई सेल्स करना है ठीक है और नहीं कोई टार्गेट रहेगा ठीक है तो इस तरह की जो पाना बाजुस में ठीक ठाक रहेगी क्योंकि इसमें जो सेलरी होती है वो और की और जो कंपनियां होती हूं उनकी कं अब जैसे इसमें जो यह जो वेकेंसि है यह है आपकी content creator की ठीक है content developer और senior content developer को के साइंस अंडव मैथ और के थी का मतलब यह जो class तीन तक होती है उन class के लिए आपको क्या करना है इनका content, मतलब content create करना है, एक तरह से content बनाना है, तो content में क्या है, आपको एक तरह से idea देने हैं, ठीक है, script लिखनी है, फिर उसको वो जो वहाँ पे editor होंगे, और जो vfx वाले होंगे, वो सब एक तरह से edit करके, वो सब बनाएंगे उस content को, तो मैं एक तरह से script देनी है, idea देन हैं, उनको किस तरह से पढ़ाया जाए, कि उनको interest आए एकदम, या जो चीज वो आठ दिनों में सीख पा रहे हैं, उसमें कुछ add करके बताए जाए, जैसे diagram या photo या और भी कोई animation वीडियो, जिस से क्या है, कि उनको एक interest तो आए ही आए, बट वो जो आठ दिन में चीज सी दिक रहे हैं, वो थोड़ा जल्दी सीख जाए, तो इस तरह है कि आपको idea वहाँ पर देने हैं, तो इसमें अगर बात करें कौन-कौन eligible है, तो देखो इसमें आप कोई भी graduate हो, यह तो आपको पताई होगा, कि बाजुस graduation complete मांगता है, तो आप कोई भी graduate हो, BA, BSC, BC, BC, BTEC, जो भी है, आप apply कर सकते हो, आप यद फ्रेसर हो, तब भी apply कर सकते हो, experienced हो, तब भी apply कर सकते हो, 5 days रहने वाला है आपका इसमें, ओके, तो दो दिन की छुट्टी रहेगी, और इसमें जो salary आपकी, वो करीब 5 LPA तक रहने वाली है, तो पांच लाक पर रहनम आपकी salary पे, ना तो कोई sales का जन्याट है, इसमें न होई कोई targeted, तो यह link जो है, वो मैं description प्रोवाइड करा दूँगा, direct इस पर apply करना, और इसमें और भी यदे आपको कुछ देखना हो, तो इसमें यह देख लेना, profile में यह पूरी दी गई है, ठीक है, तो मिलते है अली वीडियो म ओके, और भी कोई doubt हो, तो comment section पूछ लेना,